साथियों को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आइए साथियों, निपुण भारत राष्ट्रीय बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान मिशन के अंतर्गत अंकुर अभ्यास पुस्तिका जो कक्षा-3री के बच्चों के लिए इसी वर्ष बनी है पर्यावरण अध्ययन की, इस पे हम महत्वपूर्ण वर्कशीटों को हल करेंगे। सप्ताह के अनुसार प्रति दिवस की वर्कशीटों को हल करेंगे। साथियों, एडगेट एवं बिजकोट से संबंधित भी एवं दक्षता उन्नयन से संबंधित वीडियो का संपूर्ण हल आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा। वहाँ पे जाकर आप प्लेलिस्ट पे नाम सर्च करके जो आपके कठिनाई स्तर वाले वर्कशीट है उनके उत्तरों को देख सकते हैं। आइए हम सप्ताह-14 के पहले दिवस पाठ दिया है यहाँ से वहाँ संपूर्ण अभ्यासों के प्रश्नोत्तरों को हल करेंगे। पहला अभ्यास क्रमांक एक, निम्नांकित में से किस वाहन के द्वारा आपने यात्रा की है उस पर गोला लगाएं। तो जिस पे भी आपने यात्रा करी है साथियों उस पे आपको यात्रा लगाना है। जैसे हमने लगाया tractor, tempo, bus, car, motorcycle, बैलगाड़ी, उनको यहाँ पे आप लिख भी दीजिए। अभ्यास क्रमांक दूसरा है, आपने यातायात के कौन से साधन अपने आसपास देखे हैं उनके आपको यहाँ पे नाम लिखना है, जैसे कार, बस, मोटरसाइकिल, टेम्पो इत्यादि। फिर है अपनी पसंद के यातायात के साधन का चित्र बनाकर उसका नाम लिखिए और रंग भी भरना है। तो यहाँ आप चित्र बना दीजिए और इस पर रंग लिख कर दीजिए और यहाँ पे उनका नाम भी लिख दीजिए, जैसे हवाई जहाज़, बस और जीप। अगला है, क्या ऐसा कोई यातायात का साधन है जिसकी आवाज़ बहुत दूर से सुनाई देती है? तो ये हो जाएगा रेल, हवाई जहाज़। फिर है, पहाड़ों पर चढ़ने के लिए किन किन जानवरों का उपयोग किया जाता है? तो घोड़ा और खच्चर। फिर है यहां से वहां के अंतर्गत दूसरे दिवस की वर्कशीट नंबर 74 भी दी गई है। रास्ता पार करते समय क्रमशः जो करते हैं वो नीचे चित्रों में बना हुआ है, आप चित्रों को समझकर लिखिए। सिग्नल देखकर और पैदल चलकर। फिर है कविता को पढ़कर नीचे लिखे संकेतों को अर्थ लिखिए तथा दिए गए चित्र में भरिए। लाल बत्ती हम कहती थम, लाल बत्ती क्या कहती है? कहती थम। चलते चलते रुकते हम। पीली बत्ती कहती होशियार, चलने को होते तैयार, पीली बत्ती। और हरी बत्ती बता चलते चलते बताएं चलते जाओ, आगे बढ़ते जाओ। अब हम देख रहे हैं लाल बत्ती का अर्थ होता है रुक जाना, पीली बत्ती का अर्थ होता है कि आप अपनी गाड़ी के इंजन को चालू कर लें, और हरी बत्ती का अर्थ है कि जाना। इसी तरह अभ्यास क्रमांक 3, सड़क सुरक्षा चिन्हों का मिलान कीजिए। तो एक ही साइड से वाहन चलाएं, बाएं मोड़, रुकिए और हॉर्न बजाएं।
अब हम देख रहे हैं सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान में भरिए। ट्रैफिक सिग्नल पर लाल बत्ती को देखकर रुकना चाहिए। ट्रैफिक सिग्नल पर पीली बत्ती को देखकर प्रतीक्षा करनी चाहिए। ट्रैफिक सिग्नल पर हरी बत्ती को देखकर चलना चाहिए। अब है किन्हीं दो सुरक्षा चिन्हों का चित्र बनाकर उनका नाम लिखिए। तो इस तरह यहाँ पे आप अस्पताल से संबंधित और सिग्नल से संबंधित चिन्हों को लिख सकते हैं। फिर है तीसरे दिवस की वर्कशीट नंबर पचहत्तरवीं अभ्यास क्रमांक एक, बिना पहिए से चलने वाले वाहनों के नाम लिखिए और किसी एक का चित्र बनाकर रंग भरिए। तो ये हो जाएगा हवाई जहाज़। अब है पिंटू को दोस्त के साथ बस में बैठकर यात्रा करने में बहुत ही मज़ा आता है। आपने भी बहुत सारे वाहन देखे होंगे और इसमें बैठे ही होंगे। अतः वाहनों के बारे में निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर लिखिए। उत्तर है, उत्तर लिखिए, आपने सबसे ज़्यादा पहिए किस वाहन में देखे हैं? तो ये देखे होंगे रेल में और ट्रक में। फिर सबसे ज़्यादा लोग एक साथ बैठकर किस वाहन में यात्रा करते हैं? तो कुछ बताएंगे रेल में, कुछ बताएंगे बच्चे बस में। अब है किस वाहन में इंजन लगा होता है? रेल में लगा होता है, बस में, कार में, मोटरसाइकिल में। अब है क्या आपने ऐसे वाहन देखे हैं जो धुआं नहीं छोड़ते, उनके नाम लिखिए। तो ये हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक बस हो जाएगी या ई रिक्शा हो जाएगा और गैस से चलने वाली कार या गाड़ी। अगला प्रश्न है, दिए गए वाहनों में उनकी पहियों की संख्या के आधार पर जोड़ी मिलान कीजिए। ट्रक छः पहिए, साइकिल दो पहिए, ऑटो तीन पहिए, कार चार पहिए। अब यहाँ पे कह रहा है नीचे दिए गए वाहनों के चित्र के नीचे उनका नाम व उनके उपयोग लिखिए जाने, उपयोग किए जाने वाले ईंधन का आपको यहाँ पे नाम भी लिखना है। जैसे वाहन का नाम है रेल, इसमें क्या कौन सा ईंधन प्रयोग होता है? डीजल। फिर बस में हम डीजल और टेम्पो में हम डीजल। अब है चौथे दिवस की छिहत्तरवीं वर्कशीट। विभिन्न वाहनों के उपयोग को समझना, आपातकालीन सेवा के लिए उपयोग किए जाने वाले वाहनों को पहचानना। अब देख रहे हैं दिए गए चित्र को पूर्ण करके रंग भरिए एवं वाहन का नाम लिखिए। ये हो जाएगा एम्बुलेंस। फिर है आपातकालीन स्थिति में काम आने वाले वाहनों के नाम लिखिए। तो आग लगने पर फायर ब्रिगेड, मरीज को अस्पताल ले जाने पर एम्बुलेंस, चोरी या दुर्घटना होने पर डायल हंड्रेड। फिर है चित्र देखकर सबसे तेज चलने वाले वाहन से सबसे धीमे चलने वाले वाहन के नाम क्रम में लिखिए। तो तेज में हवाई जहाज़ और ट्रेन, धीमा में साइकिल, स्कूटर और हवाई जहाज़।
फिर है गाड़ियों से निकलने वाले धुएँ से वायु प्रदूषण होता है, बताइए आप बड़े होकर आप बड़े होकर अपने लिए किस तरह की गाड़ी खरीदेंगे और क्यों? तो हमने लिखा है इलेक्ट्रिक गाड़ी खरीदेंगे क्योंकि यह धुआं नहीं देगी, जिससे पर्यावरण प्रदूषण नहीं होगा। अब हम देखते हैं पाँचवें दिवस की सतहत्तरवें नंबर की वर्कशीट दी गई है। पाठ का नाम दिया गया है यहाँ से वहाँ। सीखने के बिंदु हैं बड़ों के साथ बातचीत के माध्यम से परिवहन साधनों में बदलाव की खोज करना। अभ्यास क्रमांक एक, रेलगाड़ी रेलगाड़ी छुक छुक चलती रेलगाड़ी, इंजन खींचे चलती गाड़ी, डीजल बिजली से चलती गाड़ी। तो यहाँ पे जो छूटे हुए शब्द हैं यहाँ से देखकर आपको मरना होगा। रेलगाड़ी कौन खींचता है? तो डीजल, बिजली, इंजन। फिर है रेलगाड़ी किन किन ईंधनों से चलती तो डीजल और बिजली से। फिर है अपने घर के बड़ों से पता कीजिए जब वो छोटे थे एक स्थान से दूसरी, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए किन वाहनों का उपयोग करते थे? तो उत्तर हो जाएगा साइकिल और बैलगाड़ी। फिर है आपने बस या रेल की यात्रा ज़रूर की होगी, दिए गए टिकट के चित्र को देखकर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो ये हो जाएगा टिकट, इसी से देखकर आपको प्रश्न उत्तर लिखना है। यहाँ यात्रा कहाँ से कहाँ तक की गई? तो विंध्य विहार से, यहाँ पे समझ नहीं आ रहा है, थोड़ा आप देख लें, आपकी पुस्तक में साफ सुथरा लिखा होगा। फिर है यात्रा कब की गई? तो बारह बारह दो हज़ार बारह को। टिकट में यात्रा का किराया कितने रुपए लिखा है? तो बारह रुपये लिखा है। अब है क्या आप लोग को सवारी बोझा ढोने के लिए इस्तेमाल, क्या आप लोगों को सवारी बोझा ढोने के लिए इस्तेमाल होते हुए देखा है? कहाँ देखा है? तो रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड पर। फिर है जानवर व इंसान द्वारा बोझा ढोना कितना उचित है, आपको क्या लगता है, लिखिए। तो इस तरह हम बता सकते हैं कि जानवर व इंसान से बोझा ढोना उचित नहीं है क्योंकि शरीर की शक्ति का ह्रास होता है। फिर है छठवें दिवस की वर्कशीट अठहत्तरवीं दी गई है, रिक्त स्थान भरिए। जहाज पानी पर चलती है, एक देश से दूसरे देश जाने के लिए हवाई जहाज़ से जाते हैं। रेल डीजल से चलने वाला वाहन है। फिर है क्या होगा यदि सड़क के तो चौराहा पर ट्रैफिक सिग्नल नहीं लगा होगा? तो उत्तर हो जाएगा वाहन टक्कर होगी, दुर्घटना होने की संभावना होगी। सड़क सुरक्षा चिन्हों के नाम लिखिए। तो हॉर्न ना बजाएं, दाएं मुड़ें, रुकें। फिर है आप जब अपने गांव शहर से दूर रहने वाले किसी रिश्तेदार के घर जाते हो तो यात्रा करने के लिए यातायात के किन किन साधनों का उपयोग करते हो? तो रेलगाड़ी, बस, कार, टेंपो से। फिर है मिलान कीजिए। रेलगाड़ी लोहे की पटरी पर चलती है, बस सड़क पर चलती है, हवाई जहाज़ आकाश में उड़ता है, जहाज पानी पर चलता है, बैलगाड़ी बैलों द्वारा चलाई जाने वाली गाड़ी। हम चलते हैं वर्ग पहली की ओर, जिसमें यातायात के साधन के नाम छुपे हैं, उनको हमें पहले ढूंढना है, गोला लगाना है, फिर इनको साइड में लिखना है। तो ये हो जाएगा बस, जहाज, बैलगाड़ी, साइकिल, इस तरह यहाँ से हम ढूंढ लेंगे और उनको यहाँ पे लिख देंगे। इसी तरह हम देख रहे हैं नीचे दिया गया है निम्नलिखित पहेलियों के उत्तर लिखिए। चार हैं पाँव जिसके बीच में है तंबू तान लगी है कुर्सियाँ जिसमें बैठे हैं चादर तानती हो जाएगा तंबू। पानी में वो रहता है मगर तेल वो पीता है, लेकर सबको जाता है, सैर दुनिया की कराता है जहाज। काला है चेहरा, लंबा है शरीर, जब चलती है तभी हिले शरीर, हो जाएगा हाथा हाथी। फिर है अभ्यास क्रमांक सात, क्या मनुष्य का भोजन और पशुओं का चारा भी ईंधन है? बिल्कुल है। अगर हम जब तक ना खाएं तो हमें ऊर्जा नहीं मिलेगी। उसी प्रकार जानवरों को भी भोजन की आवश्यकता होती है। निम्नांकित प्रश्न के उत्तर एक शब्द में लिखिए। अगर किसी भवन में आग लग जाए तो आप किसी आपातकालीन फ़ोन को किस आपातकालीन वाहन को फ़ोन करेंगे? तो ये हो जाएगा फायर ब्रिगेड। फिर है सड़क पर कोई वाहन दुर्गा दुर्घटनाग्रस्त हो जाए तो आप किस आपातकालीन वाहन को फ़ोन लगाएंगे? तो डायल हंड्रेड। इस तरह साथियों समस्त प्रश्नों के उत्तर हमारे यहाँ कंप्लीट होते हैं। साथियों एटिकेट बेच कोर्स एवं दक्षता उन्नयन से संबंधित जो महत्वपूर्ण पुस्तकें जारी हुई हैं उनका भी संपूर्ण आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा। आप वहाँ पे जाइए, प्लेलिस्ट पे आप अपने वर्कशीट को देख लीजिए। आशा है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।